नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा snapdragon 775G के बारे में। ये जो snapdragon 775G, ये snapdragon 765G का डायरेक्ट अपग्रेडेड वर्जन होने वाला है और फरवरी के आखिर तक या फिर मार्च महीने के अंदर गारंटीड लॉन्च होगा snapdragon 860 processor के साथ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो अपकमिंग snapdragon 775G आने वाला है, एग्जैक्टली इसका स्पेसिफिकेशन क्या होगा, इसका परफॉर्मेंस कितना बढ़िया होगा, इसका antutu score कितना बढ़िया होगा और अगर हम इसे snapdragon 765G के साथ कंपेयर करेंगे तो ये कितना ज्यादा पावरफुल होगा। और ये वीडियो पूरा अंत तक देखिए, मैं आपको एक स्पेशल चार्ट दिखाने वाला हूँ। आप समझ सकते हैं कि ये दरअसल मेरे एक सोर्स की तरफ से मिला है कि snapdragon 775G के साथ इस पूरे साल में कौन कौन से स्मार्टफोन आने वाला है, वो चार्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बात खबर। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये वीडियो होगा snapdragon 775G कितना ज्यादा पावरफुल है कंपेयर टू snapdragon 765G। तो पहले तो हम बात करते हैं कि snapdragon 775G का मॉडल नंबर दरअसल क्या है, क्योंकि आपको तो बताइए स्नैपड्रैगन के जो भी प्रोसेसर लॉन्च होता है उसका एक कोड नेम होता है और एक मॉडल नंबर होता है। तो ये जो snapdragon 775G इसका मॉडल नंबर है S M seven three five zero और अगर इसके मॉडल नंबर के बारे में बात करें, मतलब इसके मदरबोर्ड के बारे में बात करें, उसका नाम है सेडर्स। तो ये जो snapdragon 775G कहा जा रहा है कि ये सैमसंग 6 नैनोमीटर आर्किटेक्चर बेस्ड होगा, मतलब एक क्वालकॉम की तरफ से आने वाला सबसे पहला 6 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है। और अगर हम snapdragon 765G के बारे में बात करें वो था 8 नैनोमीटर आर्किटेक्चर बेस्ड। इसके बाद अगर हम इसके कोर के बारे में बात करें तो कहा जा रहा है कि इसमें आपको 2+6 कोर डिवीजन देखने को मिलेगा, मतलब दो high performance Cortex A seventy seven core जिसका स्पीड होगा मैक्सिमम 2.4 गीगाहर्ट्ज तक और 6 low performance Cortex A fifty five core मिलेगा जिसका स्पीड है 1.8 गीगाहर्ट्ज। और अगर हम इसे snapdragon 765G के साथ कंपेयर करें तो उसमें भी हमें ऑलमोस्ट सेम स्पीड का कोर देखने को मिला था, लेकिन उसका जो मैक्सिमम कोर वो था कोर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स। तो बिल्कुल सेम रीजन की वजह से, मतलब सेम ये जो अपग्रेडेड कोर इसमें इस्तेमाल हुआ है यही रीजन की वजह से snapdragon 775G में आपको 40% ज्यादा सीपीयू परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा और ये एकदम कॉन्फर्म न्यूज है। इसके बाद अगर हम इसके जीपीयू मतलब ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बात करें, अब देखिए इसमें एड्रीनो के कौन से सीरीज का ग्राफिक्स कार्ड आएगा इसके बारे में तो कोई कॉन्फर्म इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन यही पता चला है कि इसका जो ग्राफिक्स परफॉर्मेंस वो एग्जैक्टली 50% ज्यादा पावरफुल होगा कंपेयर टू snapdragon 765G। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि दरअसल snapdragon 775G का antutu score किया है, ठीक है। ऑलरेडी snapdragon 775G का कुछ प्रोटोटाइप स्कोर हमारे सामने आ चुका है। तो snapdragon 775G का जो अर्ली बेंचमार्क स्कोर वो है 5,30,000 के आसपास और अगर हम इसे snapdragon 765G के साथ कंपेयर करें तो उसका स्कोर है 3,60,000 के आसपास। तो आप देख सकते हैं कि एग्जैक्टली 65% से भी ज्यादा परफॉर्मेंस गेन हमें मिलता है कंपेयर टू snapdragon 765G। अगर इससे कुछ बाकी के फीचर के बारे में बात करें, इसमें आपको H D R ten plus certified display मिलेगा, जो मैक्सिमम रिफ्रेश रेट वो सपोर्टेड होगा 120 हर्ट्ज। रैम हमें देखने को मिलेगा ट्वेल्व जीबी, लेकिन मैक्सिमम LPDDR5 तक का रैम देखने को मिलेगा। और अगर हम snapdragon 765G के बारे में बात करें, उसमें हमें मैक्सिमम मिला था ट्वेल्व जीबी, लेकिन L P D D R four X quality का रैम। अगर मेमोरी के बारे में बात करें, इसमें आपको मैक्सिमम टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक का सपोर्ट मिलेगा और जो मेमोरी क्वालिटी वो होगा UFS 3.1। और कैमरे की अगर बात करें, इसमें आपको मैक्सिमम डेढ़ सौ मेगापिक्सल तक का कैमरे का सपोर्ट मिलेगा। और ये डेढ़ सौ मेगापिक्सल कैमरे का सपोर्ट इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि इस साल के मिडिल तक सैमसंग अपने डेढ़ सौ मेगापिक्सल वाला कैमरा लॉन्च करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इक्कीस हजार रुपए पे इंडिया में आपको एक सौ आठ मेगापिक्सल वाला कैमरा मिल रहा है, तो इसका मतलब पच्चीस हजार के आसपास हमें बहुत ही जल्द डेढ़ सौ मेगापिक्सल वाला कैमरा भी देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर हम snapdragon 775G के कुछ बाकी के फीचर के बारे में बात करें तो इसमें आपको 5G चिप देखने को मिलेगा, वाईफाई सिक्स ई का फीचर देखने को मिलेगा, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट और स्नैपड्रैगन फोर एट्टी के जैसा इसमें भी आपको ट्रिपल ISP का फीचर देखने को मिलेगा और ऑब्वियसली नेवी का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। और अगर हम snapdragon 775G के launch date के बारे में बात करें तो देखिए अलग अलग सोर्स से यही मालूम चले कि ये जो snapdragon 775G आइदर फरवरी के लास्ट वीक पे या फिर मार्च महीने पे लॉन्च हो सकता है, मतलब अगले महीने के अंदर गारंटीड लॉन्च होने वाला है। और उसके साथ क्वालकॉम लॉन्च करेगा अपना snapdragon 860 processor जो कि पोको F2 जैसे स्मार्टफोन में हमें देखने को मिलेगा। तो अब जो सबसे मेन चीज, ये जो snapdragon 775G के साथ कौन कौन सा स्मार्टफोन आने वाला है इस चार्ट में आप देख सकते हैं। तो snapdragon 775G के साथ टोटल यही सारे स्मार्टफोन आने वाला है, जैसे कि OnePlus 9 Lite, Google Pixel 6, Vivo V30 Pro, Vivo S8, Vivo X70, X70 Pro, iQOO Z2X, ZTE Axon 13 5G, Oppo Reno 5 का एक edition, Oppo K7 5G, Oppo Find X3 5G, Realme X60 5G, Galaxy A71 5G edition, Mi 11 Lite 5G और Redmi K40 सीरीज के अंदर मेरे ख्याल से टोटल तीन एडिशन होगा। एक तो Redmi K40 जो कि शायद चाइना पे होगा, एक तो Redmi K40 4G edition और तीसरा होगा Poco F3। वैसे जो Poco F3 मेरे ख्याल से शायद ये Poco F2 Lite भी हो सकता है। तो snapdragon 775G के साथ टोटल यही सारे स्मार्टफोन आ रहा है। तो अगर मैं इस वीडियो के आखिर में अपना ओपिनियन दूं तो देखिए अभी हमें snapdragon 750G मिल रहा है 20 से इक्कीस हजार के प्राइस रेंज में और Xiaomi प्रोवाइड कर रहा है। और snapdragon 765G जैसा स्मार्टफोन हमें 22, 23 या फिर चौबीस हजार में मिल जाएगा। तो इसीलिए मेरे ख्याल से snapdragon 775G के साथ कोई स्मार्टफोन का प्राइस इंडिया में हो सकता है पच्चीस हजार के आसपास, क्योंकि इसका जो antutu score जो, जो कि फाइव लाख थर्टी थाउजेंड, ये एग्जैक्टली सेम antutu score है जो कि हमें देखने को मिलता है डायमेंसिटी 1000 प्लस में। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो snapdragon 775G इसका प्राइस इंडिया में कोई स्मार्टफोन के साथ होगा पच्चीस हजार के आसपास। वैसे आप मुझे नीचे कमेंट में बताइए कि ये जो नया वाला स्मार्टफोन ये आपको कैसा लगा, कि आपको ये नया वाला स्मार्टफोन लेने लायक लगा या फिर नहीं, इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट में बताना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.